देश में कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन डर और दहशत का दूसरा नाम बना हुआ है। Delhi समेत देश के दूसरे हिस्सों में ओमिक्रॉन के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। कोरोना के मामलों में भी Delhi में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में बीते 11 दिन से डॉक्टर्स की हड़ताल जारी है। डॉक्टर्स सड़कों पर हैं और अपनी तमाम मांगों को पूरा करने के लिए Strike का सहारा ले रहे हैं। ऐसे में Delhi का स्वास्थ्य सिस्टम भी चरमराने लगा है। अस्पतालों के ओपीडी और इमरजेंसी सेवाएँ ठप पड़ी हैं। लोग परेशान हैं। डॉक्टर्स हैं कि हड़ताल पर हैं। आज Nation 360 प्रोग्राम में डॉक्टर्स की हड़ताल का 360 व्यू का एनालिसिस करेंगे। पता करेंगे कि डॉक्टर्स की हड़ताल की मुख्य वजह क्या है और कैसे इस Strike ने आम जन को प्रभावित किया है। दरअसल में डॉक्टरों की हड़ताल के कारण Delhi के ज्यादातर सरकारी अस्पतालों में इलाज व्यवस्था पूरी तरह से ठप पड़ी है। बीते 18 दिसंबर से देश भर में रेजिडेंट डॉक्टर्स की Strike जारी है। नीट काउंसलिंग में हो रही देरी को लेकर पूरे देश में डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। चूँकि नीट काउंसलिंग का मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, ऐसे में सरकार की नजरें भी कोर्ट पर टिकी हैं। इस मामले की अगली सुनवाई अगले साल 6 जनवरी को होगी। Delhi के कई बड़े-बड़े अस्पतालों में रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल से मरीज बेहद परेशान हैं। डॉक्टर्स ने इमरजेंसी और ओपीडी सेवाओं का बहिष्कार कर रखा है। डॉक्टर्स की हड़ताल पर जाने के कारण मरीजों को अस्पतालों में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इससे मरीजों के नए एडमिशन और सर्जरी की सेवाएँ भी बुरी तरीके से प्रभावित हो रही हैं। सबसे पहले आपको एक ऐसी तस्वीर दिखाते हैं जिसे देखकर आप परेशान हो जाएँगे। एक मां की तस्वीर जो डॉक्टर से Strike के चलते बेहद परेशान है और अपने बच्चे के इलाज के लिए दर दर भटकने को मजबूर है।
डॉक्टर मिले आपको? क्या बता रहे हैं?
कहीं यहाँ से रेफर हो गई।
क्या कह रहे हैं? आज Strike है ये बोल रहे हैं।
कहीं यहाँ से रेफर कर दिए, दूसरा ठन जाना है।
अच्छा,
आपको इलाज नहीं मिल पा रहा है? क्या है दिक्कत, क्या है बच्चे को?
पूरा शरीर में सूजन। कहीं दूस कहीं दूसरा ठन जाओ, रेफर कर दिए यहाँ से।
इलाज नहीं मिलने का कारण क्या बता रहे हैं? कहीं और भेज दिया है,
हाँ, यहीं पर इलाज चल रहा था, बाकी अब नहीं चल रहा है, कहीं दूसरा ठन जाओ।
दूसरा कहीं जाओ बोल रहे हैं।
हाँ, यहीं से इलाज चल रहा था, बाकी आज बोले दूसरा ठन जाने के लिए।
Delhi में डॉक्टर्स की हड़ताल से मरीजों को कितनी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, इसका अंदाजा अस्पताल में आने वाले मरीजों की भीड़ से भी लगाया जा सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अकेले Delhi के एम्स में ही रोजाना 12,000 से ज्यादा मरीज ओपीडी में आते हैं, जिनमें से करीब 3,000 गंभीर मरीज भी शामिल हैं। Delhi के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में भी रोजाना 10,000 मरीज आते हैं, जिनमें से करीब 2,500 मरीज गंभीर बीमारी से ग्रसित होते हैं। सफदरजंग अस्पताल में भी 8,000 मरीज रोजाना पहुंचते हैं, जिनमें से 2,000 के करीब मरीज गंभीर बीमारी के होते हैं। वहीं Delhi के जीटीबी अस्पताल में भी रोजाना 6,000 के करीब मरीज आते हैं, जिनमें से 1,500 मरीज गंभीर बीमारी के होते हैं। एलएनजेपी अस्पताल में 4,000 से ज्यादा मरीज रोजाना पहुंचते हैं, 1,000 गंभीर बीमारियों के मरीज भी इनमें शामिल होते हैं।
ऐसे में सवाल है कि जब इतनी बड़ी संख्या में मरीज Delhi के अस्पतालों में इलाज करवाते हैं, तब जब डॉक्टर हड़ताल पे हैं तो उनका इलाज आखिर करेगा कौन? खासतौर से उन मरीजों को और ज्यादा परेशानी उठानी पड़ रही है जो Delhi के बाहर के हैं, क्योंकि Delhi में इलाज के लिए देश के अलग-अलग राज्यों से लोग पहुंचते हैं। आक्रोशित डॉक्टर्स ने आपातकालीन सेवाओं को भी बंद कर दिया है, जिस वजह से मरीजों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सफदरजंग अस्पताल में कैसे हैं हालात, बता रहे हैं हमारे सहयोगी राहुल डबास।
वक्त हम सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर मौजूद हैं और ओपीडी जाने से हमें रोक दिया गया है। सिक्योरिटी गार्ड यहाँ पे मौजूद है और ओपीडी के अंदर तकरीबन 4000 पेशेंट है जो परेशान है, जिनका इलाज नहीं हो पाए है, जो देश के अलग अलग इलाकों से Delhi पहुँचे हैं, उनका इलाज नहीं हो पाए। परेशानी
छः बजे के आए पर्ची कोई पर्ची नहीं बनी है।
कब से इंतजार कर रहे हैं आप?
बस छः बजे से इंतज़ार कर रहे हैं।
सुबह छः बजे से।
हाँ हम बदरपुर इस्माइलपुर से आए हैं।
कहाँ से आए हैं? आपकी भी पर्ची नहीं बनी?
जी नहीं, साथ में हम लोग आए काफ़ी परेशान है। एकदम पहुँचने वाले तभी बंद कर दिया, हड़ताल मचा दिए ये लोग।
अंदर कैसी स्थिति है? क्या ज़बरदस्ती बाहर निकाला गया आपको? क्या हुआ?
ज़बरदस्ती बाहर निकाला जा रहा था। एक रेप्यूटेड लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, हड़ताल करने के दूसरे भी तरीके हो सकते हैं, पर इस तरह से कोई 500 किलोमीटर से दूर आ रहा है, कोई बाहर से आ रहा है।
बंद करना पर्ची अच्छी।
छोटे बच्चे के साथ आप आए हैं, क्या हुआ? क्या क्या इलाज कर करने के लिए आए?
कुत्ते ने काट लिया था सिर्फ।
तो नहीं और पर अंदर इलाज। आपके पास बहुत सारी पर्चियां हैं, क्या क्या ट्रीटमेंट था?
अट्ठाईस तारीख की डेट दी गई थी, ठीक है, मैं अट्ठाईस
दिखाइए एक बार पर्ची दिखाई, कैसे एक आम आदमी परेशान होता है।
अट्ठाईस तारीख की डेट दी गई थी, ठीक है, अट्ठाईस तारीख के बाद मैं सुबह सात बजे से लाइन में लग रही हूँ, इन्होंने मुझे डेट चेंज करके दे दी गई है। सुबह सात बजे की लग रही हूँ मैं, अपने घर छोड़ के मैं यहाँ पर आई हूँ, इन्होंने मुझे सारी डेट बना कर दी गई है। मैं कम से कम साठ लोगों के पीछे लग रही हूँ सुबह सात बजे से। नहीं ये सोचना चाहिए कि इंसान अपने घर से परेशान होकर आया है। अब बोल रहे हैं कि पर्ची नहीं बनेगी, अगर ओपीडी बंद थी तो हमें कल बोल दिया जाना चाहिए।
पहले पहले से इन्फॉर्म नहीं किया गया। दूसरे, दूसरे।
एक बुजुर्ग आदमी भी परेशान है, कितनी देर से इंतजार कर रहे हैं?
भाई मैं छह बजे यहाँ पहुँच गया था, छह बजे से यहाँ लाइन में लगा हूँ, बहुत परेशान हूँ मैं। मैंने दिन से यहाँ बंद कर रखा है यहाँ हॉस्पिटल वालों का।
कुल मिलाकर ये स्थिति है Delhi के सफदरजंग अस्पताल की। और चारों तरफ देखिए कि मरीजों की कितनी परेशानी है यहाँ पर। कोई सुबह छः बजे से लगा हुआ है, कोई पाँच बजे से, कोई Delhi से है, कोई Uttar Pradesh से है, कोई बिहार से है। उसके बावजूद स्थिति बहुत खराब नजर आ रही है। वीडियो जर्नलिस्ट जैनेन्द्र के साथ राहुल डबास, News Nation, Delhi.
सवाल है कि आखिरकार Delhi की स्वास्थ्य सेवाएं ठप क्यों हैं, क्यों रेजिडेंट डॉक्टर्स नाराज हैं और हड़ताल पर चले गए हैं? दरअसल नीट पीजी काउंसलिंग का ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। कोर्ट की तरफ से सुनवाई के लिए 6 जनवरी 2022 का दिन तय किया गया है, लेकिन काउंसलिंग पहले कराने के लिए डॉक्टर्स बीते 11 दिन से हड़ताल पर हैं। इसका खामियाजा मरीजों को भुगतना पड़ रहा है। नीट पीजी परीक्षा में 9 महीने की देरी हुई है। कोरोना के चलते जनवरी की जगह सितंबर में नीट पीजी की परीक्षा हुई। परीक्षा के नतीजे घोषित हो चुके हैं, बावजूद इसके अब तक काउंसलिंग नहीं हुई है। काउंसलिंग में देरी के चलते अस्पतालों को नए डॉक्टर्स नहीं मिल पा रहे हैं। नए डॉक्टर्स न मिलने से मौजूदा डॉक्टर्स पर काम का बोझ काफी बढ़ चुका है। अस्पतालों में जूनियर डॉक्टर्स की कमी है। आलम यह है कि डॉक्टर्स को 36 से 48 घंटे तक लगातार ड्यूटी करनी पड़ रही है।
नाराज़ डॉक्टर्स ने बीती रात भी धरना प्रदर्शन किया था। स्वास्थ्य मंत्री से मुलाकात की मांग को लेकर सड़कों पर उतरे थे, लेकिन Delhi पुलिस ने नारेबाजी कर रहे डॉक्टर्स को हिरासत में ले लिया, जिसके बाद डॉक्टर्स ने सरोजनी नगर थाने का घेराव किया। बदले में पुलिस ने डॉक्टर्स पर मुकदमा दर्ज कर दिया। इसके बाद अब Delhi में डॉक्टर्स और पुलिस के बीच घमासान शुरू हो गया है। डॉक्टर माफ़ी की मांग कर रहे हैं तो पुलिस का कहना है कि डॉक्टर्स के साथ मारपीट हुई नहीं। अब डॉक्टर्स ने आज सुबह आठ बजे Delhi में स्वास्थ्य सुविधाओं को पूरी तरीके से ठप कर दिया है। सवाल यह है कि Delhi में डॉक्टर नाराज़ रहेंगे तो इलाज आखिर करेगा कौन? हड़ताल पर गए डॉक्टर्स की मांग है कि काउंसलिंग के लिए सरकार तुरंत कदम उठाए। सरकार सुप्रीम कोर्ट के पाले में गेंद ना डाले और जल्द से जल्द काउंसलिंग की तारीखों का ऐलान करे। रेजिडेंट डॉक्टर्स की मांग है कि फास्ट ट्रैक के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई की जाए, मौजूदा डॉक्टर्स पर काम का बोझ कम किया जाए, एक लाख जूनियर डॉक्टर्स की कमी का बोझ कम किया जाए, ये मांग की जा रही है। Delhi में किस तरह से किया जा रहा है विरोध प्रदर्शन, News Nation की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट देखिए।
रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल जारी है। आज बारहवां दिन है और बारहवें दिन भी हड़ताल लगातार की जा रही है और ख़ासतौर पे तमाम Hospitals पर जो है कहीं ना कहीं जो मरीज़ हैं उनको भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन सवाल ये भी है कि मामला चूंकि सुप्रीम कोर्ट में है, इसलिए सरकार से आखिर तमाम डॉक्टर्स की क्या क्या मांगे हैं सिलसिलेवार से वो समझ लेते हैं। हमारे साथ में डॉक्टर विनय है हमारे साथ में। डॉक्टर विनय साहब, ये बताइए कि क्या क्या आप लोगों की मांगे हैं, क्योंकि अभी तो सरकार का ये कह रही है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है, तो सरकार से आप लोगों की क्या मांगे हैं सिलसिलेवार तरीके से बताएँ।
देखिए, हम सरकार की मजबूरी समझते हैं क्योंकि ऑनरेबल कोर्ट में मामला है, लेकिन साथ साथ में आप ये हमें बताएँ कि जब कर्नाटका असेंबली में मैटर हुआ था विधायकों का, तो क्या कोर्ट आधी रात में नहीं खुला था? तो सरकार, हम ये भी जानते हैं सरकार की मजबूरी है, लेकिन हम साथ में ये भी जानते हैं कि सरकार के पास पावर्स हैं कि वो कोर्ट में मामले को ऐसा प्ली करें कि कोर्ट में मामला फास्ट ट्रैक हो जाए। सरकार ने ही तो चार हफ्ते का समय मांगा था, कोर्ट ने तो अपने से डेट दी नहीं थी। सरकार ने जब चार हफ्ते का समय मांगा और फिर मिनिस्टर जब हमने सत्ताईस तारीख को कहा तो उन्होंने कहा चार दिन में हम कर लेंगे। तो हमें ये समझ में नहीं आ रहा, हम ये कंफ्यूज हैं कि सरकार की मंशा है इस चीज़ को कराने की कि नहीं है।
क्या क्या है मांगे जो आप सरकार के सामने रखना चाहते हैं?
हमारी एक ही मांग है कि काउंसलिंग जल्दी से जल्दी हो जाए और डेट दे और कॉन्क्रीट डेट दे और कॉन्क्रीट डिसीजन निकाले।